हेलो नमस्कार, मैं सतपाल पांचाल स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल में और आप देख रहे हैं digital computer institute. और अभी करंट में हम सीख रहे हैं बेसिक से एडवांस tally prime course. और tally prime course में अभी चला हुआ हमारा सर्विस ऑर्गेनाइजेशन। लास्ट वाली वीडियो में, लास्ट वाले लेक्चर में मैं आपको बता चुका हूं कि सर्विस ऑर्गेनाइजेशन होता क्या है। जहां पर केवल सर्विस खरीदी जाती है या सर्विस बेची जाती है उसे हम सर्विस ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। लेकिन आज वाले लेसन में, आज वाले टॉपिक में मैं आपको बताऊंगा कि आप परचेज एसेट्स जब करते हो किसी सर्विस ऑर्गेनाइजेशन में तो उसकी एंट्री कैसे होगी। नॉर्मली अगर मैं लास्ट वाले ट्रांजैक्शन यानी जो मैंने अभी आपको लास्ट में ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन या मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन सिखाई थी, वहाँ पर जब हम कोई एसेट्स परचेज करते थे तो वहाँ पर हम डायरेक्टली जनरल वाउचर में कर सकते थे उसको, कि वहाँ पर हमें सिर्फ नॉर्मली परचेज दिखाना था कि हमने एसेट्स परचेज कर रखी है। लेकिन अगर हमें बोल दिया जाए कि नहीं भाई, आप जो एसेट्स परचेज कर रहे हो उसकी हमें क्वांटिटी दिखानी है कि इतनी क्वांटिटी की मेरे पास कंप्यूटर टेबल है, इतनी क्वांटिटी की मेरे पास स्टूडेंट चेयर है, या जो भी एक्स वाई जेड जो आपकी एसेट्स हैं वो कितनी कितनी क्वांटिटी की आपके पास अवेलेबल हैं। अगर आपको इस प्रकार दिखानी पड़ जाए कहीं पर एसेट्स तो आपको कुछ अलग तरीके से एंट्री करनी होगी। मैं आपको दो तरीके से एंट्री करना सिखाऊंगा, दोनों तरीकों में ही परचेज जो है जीएसटी एप्लीकेबल होगा। लेकिन एक एंट्री में हम आपको सिखाएंगे जहां पर आइटम के अकॉर्डिंग आप एसेट्स को परचेज करोगे और एक ट्रांजैक्शन में हम आपको दिखाएंगे कि जहां पर जस्ट सिर्फ यहाँ पर एसेट्स परचेज की जाएगी, वहाँ पर जीएसटी सॉरी सॉरी वहाँ पर एसेट्स परचेज की जाएगी, मतलब क्वांटिटी वाइज नहीं, आपको बस नॉर्मली जो अमाउंट होगा वो वहाँ पर फिल करना होगा, जीएसटी दोनों में लगेगा। अगर आपको विदाउट जीएसटी एसेट्स परचेज करनी होती है तो आप उसकी एंट्री जनरल वाउचर में करोगे, और यदि आपको जीएसटी के साथ एसेट्स परचेज करनी है तो उसकी एंट्री आप परचेज वाउचर में करोगे। तो किस प्रकार करेंगे, तो चलते हैं tally prime में। तो हम आगे tally prime में, तो यहाँ पर सबसे पहले जाएंगे हम वाउचर्स में। कहाँ पर जाएंगे, वाउचर्स में जाएंगे और वाउचर्स में एंटर करेंगे तो हमारे पास यहाँ पर एक परचेज वाउचर पहले से ही एक्टिव है। यदि आपका ना हो तो यहाँ पर आप ऑन कर लेना। लेकिन यहाँ तो हमने आपको, अगर मैं लास्ट ट्रांजैक्शन की बात करूँ तो यहाँ पर हम स्टॉक परचेज करते हैं अपना, बिल्कुल सही कहा आपने, यहाँ पर हम अपना स्टॉक परचेज करते हैं। लेकिन आज हम आपको यहाँ पर एसेट्स को परचेज करके दिखाएंगे। बिल्कुल ध्यान से देखें वीडियो, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि ऐसा अब तक किसी भी यूट्यूब चैनल पे ऐसे या किसी भी वीडियो में ऐसी जो है नॉलेज अवेलेबल नहीं है जो मैं आज आपको बताने वाला हूँ।
फिलहाल अगर मुझे जो ये मैंने एसेट्स परचेज की है, अगर मुझे यहाँ पर क्वांटिटी ना दिखानी हो, जस्ट यहाँ पर एक अमाउंट दिखाना हो, तो यहाँ पर सपोज करो मेरे पास दस लगा लो यहाँ पर फ़िलहाल के लिए, भाई दस मैंने कंप्यूटर टेबल खरीदी है बारह सौ के हिसाब से, तो यानी बारह हज़ार का बन गया है। तो यहाँ पर इसकी आप एंट्री करना चाहोगे तो इसकी एंट्री करने के लिए आप यहाँ पर चेंज मोड में आओगे। चेंज मोड में आने के बाद यहाँ पर आपके पास मोड मिलता है। देखो आइटम इनवॉइस मोड में हम तब एंट्री करते हैं जब हमें क्वांटिटी वाइज कोई आइटम दिखानी हो। मैं वो भी दिखाऊंगा, लेकिन पहले मैं आपको अकॉर्डिंग टू अकाउंटिंग इनवॉइस इसके अकॉर्डिंग कैसे एंट्री होती है वो थोड़ा बता दूँ। यहाँ पर आप एंटर करेंगे, एंटर करने के बाद अब यहाँ पर आपके पास आइटम डिटेल नहीं मांगेगा, यहाँ पर ये पार्टिकुलरली मांगेगा, यानी जस्ट यहाँ पर आपको एक वैल्यू फीड करनी है। आइटम यहाँ पर आपको नहीं मांगेगा कि कितनी क्वांटिटी थी, क्या रेट था, वो चीज़ नहीं मांगेगा। यहाँ पर फिलहाल एक बिल नंबर यहाँ पर दिया गया है, आप बिल नंबर कुछ भी लगा लें, one two three four something. Enter करेंगे। यहाँ पर देखो लेजर नहीं मांगा उसने, मैं आपको एक्सकेप करके दिखाता हूँ। यहाँ पर वो लेजर नहीं मांगेगा, मतलब परचेज लेजर, कैश का तो मांगेगा लेकिन परचेज नहीं मांगेगा। अब यहाँ पर ये मैंने परचेज ही किया, यदि किसी पार्टी से परचेज किया होता तो मैं पार्टी का नाम लिखता। अब उसके बाद कंट्रोल से इसको एक्सेप्ट करेंगे। अब यहाँ पर ये जीएसटी एप्लीकेबल है और ये पंजाब से हमने ख़रीदा है, तो यहाँ पर हम सॉरी सॉरी पंजाब यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। पंजाब हमने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पर रेगुलर रखेंगे इसको और जीएसटी नंबर यहाँ पर एक्स वाई जेड लगा देंगे। अब जो सबसे समझने वाली बात है वो अब आती है, यहाँ तक तो शायद आपने लास्ट वाली ट्रांजैक्शन में भी समझा होगा। यहाँ पर जो पार्टिकुलर है, मेरे पास अभी कोई भी आइटम नहीं है, तो यहाँ पर एक आइटम आपको क्रिएट करनी होगी। सपोज करो मैंने एग्जाम्पल के लिए मैं कंप्यूटर टेबल यहाँ पर बना रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर आप ये ध्यान रहे या ये रखें कि आपकी जो परचेज है वो सेम स्टेट में है या आउट ऑफ स्टेट है। हमारी कंपनी जो है हरियाणा की है और हम पंजाब से ये ख़रीद रहे हैं, तो ये हमारा जो है out of state sale purchase हो रही है हमारी, सेम स्टेट की हरियाणा में रहेगी, ठीक है। तो इसकी यहाँ पर एंट्री करने के लिए हम पहले मैं आपको एक यहाँ पर आइटम क्रिएट करके दिखा देता हूँ, यानी पार्टिकुलर आइटम है ना कि स्टॉक आइटम है। तो यहाँ पर मैं कंप्यूटर टेबल मैं इसको डिलीट करूँगा क्योंकि मैंने इसको आपको दोनों तरीके से करके दिखाना है। कंप्यूटर टेबल मैंने यहाँ पर लिया और इसको अंडर किसके करेंगे, ये फिक्स एसेट्स हमारी क्या है, फिक्स एसेट्स के अंडर जाएगी, ये परचेज के अंडर नहीं जाएगी, ये चीज़ आप ध्यान रखें यहाँ पर। और यहाँ पर invented inventory value are affected, फिलहाल इसको आप नो रखें या यस रखें, कोई इफेक्ट नहीं पड़ता इस पर, मैं इसको नो कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर जो सबसे इम्पोर्टेंट डिटेल है वो ये है कि आप जब कंप्यूटर टेबल की लेजर क्रिएट कर रहे हो तो उस पर आपको यहाँ पर जीएसटी दिखाना पड़ेगा। तो एप्लीकेबल में यहाँ पर आप यस करें। अब यस करने के बाद नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन, देखिए यहाँ पर मैं आपको बता दूं, अगर आपका सेम स्टेट का है तो आप परचेज टैक्सेबल करेंगे, अगर आपका आउट ऑफ स्टेट है तो यहाँ पर purchase inter state purchase taxable करेंगे। तो यहाँ पर हमारा क्या होगा, ये आइटम इंटरस्टेट परचेज टैक्सेबल होगी। तो यहाँ पर एंटर करके यहाँ पर कैपिटल गुड्स कर देंगे और यहाँ पर क्या रेट है, यहाँ पर है हमारा बारह परसेंट। तो हमने यहाँ पर बारह परसेंट लगा दिया और इसको कंट्रोल से एक्सेप्ट कर लेंगे। ये हमारी गुड्स है और यहाँ पर ये डिटेल डालने की ज़रूरत तो नहीं है, कंट्रोल ए से एक्सेप्ट कर लेंगे। और ये डिस्क्रिप्शन मैंने ऑन किया हुआ था, ये मैं आपको बाद में बताऊंगा। अब देखो यहाँ पर ये रेट नहीं मांगेगा हमसे, ना ही आइटम मांगेगा ना ही रेट मांगेगा। हमें यहाँ पर जस्ट बारह हज़ार वैल्यू पुट करनी है। क्या करना है, बारह हज़ार वैल्यू यहाँ पर हमें पुट करनी है। अब एंटर करेंगे, एंटर करने के बाद ये हमारा आईजीएसटी में काउंट होगा। किसमें, आईजीएसटी में। तो हम यहाँ पर लगाएंगे अब आईजीएसटी, कौन सा जीएसटी, आईजीएसटी। तो जैसे मैंने यहाँ पर आईजीएसटी लगाया तो यहाँ पर हमारी आइटम जो है ये क्रिएट हो चुकी है, मतलब जो ट्रांजैक्शन है वो क्रिएट हो चुकी है। यानी यहाँ पर ये परचेज हम जो कर रहे हैं ये एसेट्स परचेज कर रहे हैं विद जीएसटी। एक तो तरीका ये होता है, लेकिन ये जो तरीका है यहाँ पर आपकी एंट्री तो हो जाएगी, बिल्कुल सही होगी, लेकिन आ, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि कितनी क्वांटिटी आपने टेबल खरीदी है तो वो बताना यहाँ पर थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। अगर मुझे ये बताना हो कि मैंने कितनी टेबल खरीदी है, जो कि हमारी यहाँ पर ऑलरेडी मैंने दिखा रखा है, तो इन सभी की जो है मैं ट्रांजैक्शन आपको एज क्वांटिटी करके दिखाऊंगा अभी। तो कैसे होगी, तो इसको मैं सेव नहीं करूंगा, इसको मैं एक्सकेप करके कैंसिल कर देता हूं। जस्ट मैंने यहाँ पर आपको दिखाना था। अगर आपने जस्ट कैपिटल एसेट्स के ऊपर जस्ट आपने जीएसटी एप्लीकेबल कराना है तो आप इस प्रकार करा सकते हो। लेकिन अब हम आपको दिखाएंगे कि अगर आपको एसेट्स को एज क्वांटिटी परचेज करना हो तो आपको क्या करना होगा। तो इसके लिए आपको आ, सबसे पहले आपको आइटम्स क्रिएट करनी होगी। सबसे पहले तो एक लेजर्स क्रिएट करना होगा, सॉरी क्रिएट में आएंगे और यहाँ पर लेजर्स में आएंगे। कहाँ पर, लेजर्स में आएंगे और लेजर्स में आने के बाद आप लेजर क्रिएट करोगे फिक्स एसेट्स के नाम से। Fixed Assets के नाम से आप एक लेजर क्रिएट करोगे और एसेट्स, ठीक है। और इसको अंडर जो है परचेज नहीं करना है या ना ही सेल करना है, इसको अंडर Fixed Assets ही करना है। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो आपने यहाँ पर इन्वेंट्री वैल्यू आर इफेक्टेड को यस रखना है। अगर आपके पास ये नहीं आ रहा है तो आप कीबोर्ड से एफ ट्वेल्व प्रेस करेंगे, ये आपके पास अवेलेबल नहीं होगा। तो यहाँ पर मैं जूम करके दिखा देता हूँ, लिखा हुआ है use provide allocation for ledger, इस ये ऑप्शन आप यहाँ पर यस करोगे। अगर आप इसको नो कर दोगे, मैं एक बार करके दिखा देता हूँ, मैंने इसको नो कर दिया और कंट्रोल एक्स कंट्रोल ए, और यहाँ पर देखो हमारे पास यह जो इन्वेंट्री आर इफेक्टेड का ऑप्शन था वो यहाँ से चला गया। आप इसको एक्टिव करने के लिए क्या करेंगे, एफ ट्वेल्व प्रेस करेंगे और यहाँ पर आप इस ऑप्शन को यस कर देंगे। किस ऑप्शन को, यहाँ पर use inventory allocation for ledger, ठीक है, इस वाले ऑप्शन को आपने यहाँ पर यस करना है, ठीक है, मैं यस कर रहा हूँ तो आपका यहाँ पर ये वाला ऑप्शन जो है एक्टिव हो जाएगा। कंट्रोल ए से एक्सेप्ट करेंगे तो यहाँ पर ये ऑप्शन जो हमें देखने के लिए मिल जाएगा, तो इसको हमने यस करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम जीएसटी नहीं लगाएंगे अब की बार, क्योंकि अगर मैंने यहाँ पर जीएसटी लगा दिया तो जो भी हमारा जीएसटी फिक्स एसेट के अंदर जितने भी आइटम्स होंगे सब पे सेम जीएसटी लग जाएगा। फिलहाल आपने यहाँ पर इसको नो रखना है, इसको गुड्स रखना है यहाँ पर। बाकी कंट्रोल ए से एक्सेप्ट कर लेंगे यहाँ पर आप, कंट्रोल ए से एक्सेप्ट। हमारा जो सबसे मेन लेजर है वो बन चुका है। अब अब हमें क्या करना है, आइटम क्रिएट करनी है। क्या करना है, आइटम क्रिएट करनी है। एक हम ग्रुप्स क्रिएट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्रिएट कर सकते हो। तो ग्रुप क्रिएट करने के लिए यहाँ पर आएंगे और सबसे पहले हम आइटम का यूनिट क्रिएट कर लेते हैं, जो कि मैं ऑलरेडी आई थिंक कर चुका हूँ नंबर्स में। हाँ कर, हाँ मैंने कर लिया था लास्ट टाइम, नहीं किया हो तो आप यहाँ पर एक यूनिट क्रिएट कर सकते हो, नंबर्स में आएगा यहाँ पर आपका, ठीक है। और यहाँ पर ग्रुप आएगा, ग्रुप आप प्राइमरी भी रख सकते हो, अगर आप यहाँ पर क्रिएट करना चाहते हो अलग से एक ग्रुप तो आप क्रिएट कर सकते हो। मैं रेकमेंड करूँगा कि आप यहाँ पर ग्रुप ना क्रिएट करें। इसके लिए आप क्या करें, यहाँ पर जस्ट स्टॉक आइटम पे आए। स्टॉक आइटम पे आने के बाद यहाँ पर वो आपसे sorry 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 stock item पे आए। स्टॉक आइटम पे आने के बाद आपसे यहाँ पर जस्ट वो पूछेगा कि कौन सी आइटम आप क्रिएट कर रहे हैं। तो यहाँ पर कंप्यूटर टेबल हम आइटम है हमारी, तो हम यहाँ पर computer computer table computer table लेंगे, ठीक है। अंडर किसके जाएगा बताओ, ये प्राइमरी के जाएगा, किसके जाएगा, प्राइमरी के जाएगा ये। और सबसे इम्पोर्टेंट बात जो समझने वाली है वो अब आएगी, यहाँ पर यूनिट में नंबर आएगा। देखो ये जो एडिशनल डिटेल है, ठीक है, यहाँ पर कोस्टिंग मेथड आपको जीरो करना है। क्या करना है, कोस्टिंग मेथड को एट जीरो करना है। अब ये क्यों किया जाता है, अगर आप कोस्टिंग मेथड को जीरो नहीं करोगे तो ये इसको जो कंप्यूटर टेबल को है ये स्टॉक मान लेगा। अगर आप इसको एट जीरो कर दोगे तो इसको ये फिक्स एसेट मानेगा। अब ये वाला ऑप्शन जो मैंने अभी एक्टिव किया है या जो सेलेक्ट किया है, ये आपके पास अवेलेबल नहीं होगा। और मार्केट वैल्यू मेथड में आप इसको एवरेज प्राइस कर दें, लेकिन ये वाला ऑप्शन आपके पास अवेलेबल नहीं होगा। तो इसको ऑन करने के लिए आप क्या करोगे, कीबोर्ड से प्रेस करोगे F12। F12 press करने के बाद मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पर लिखा हुआ है, थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ, लिखा हुआ है use costing and market value method for stock item, ठीक है। मैं एक बार यहाँ पर कर्सर ले आता हूँ, यहाँ पर इस वाले ऑप्शन को मैंने यहाँ पर इसको यस किया हुआ है। अगर आपका ऑप्शन नहीं आ रहा तो आप यहाँ पर यस करेंगे तो आपका ये वाला ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है, रहेगा याद। ओके, सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है कि अगर आप इसको एट ज़ीरो परसेंट नहीं करोगे तो ये आपका प्रॉफिट एंड लॉस में एज स्टॉक दिखाएगा, ठीक है। तो फिलहाल कंप्यूटर टेबल पे जीएसटी एप्लीकेबल है, कितना है, बारह परसेंट है, बिल्कुल बारह परसेंट है, तो यहाँ पर यस करेंगे, ठीक है। मैंने क्लासिफिकेशन ऑन नहीं कर रखा है, आप करना चाहते हो तो कर सकते हो। यहाँ पर टैक्सेबल, ठीक है, और यहाँ पर बारह परसेंट, ठीक है, और कंट्रोल ए से एक्सेप्ट हो चुका है। तो ये भी हो चुका है हमारा कंट्रोल ए से एक्सेप्ट। उसके बाद नेक्स्ट है student chair, student chair, student sorry sorry students chair, स्टूडेंट चेयर प्राइमरी में, नंबर्स में, और यहाँ पर कॉस्ट में क्या करेंगे, ज़ीरो एट ज़ीरो, और यहाँ पर एवरेज प्राइस, और उसके बाद यस, और यहाँ पर टैक्सेबल, और यहाँ पर बारह परसेंट, ठीक है। कंट्रोल ए कंट्रोल ए, ठीक है, हो चुका है। नेक्स्ट क्या है हमारे पास, एच पी कंप्यूटर, ठीक है, एच पी कंप्यूटर है, H P computer, H P computer, और यहाँ पर अंडर प्राइमरी के जाएंगे, नंबर्स में जाएंगे, और यहाँ पर एट ज़ीरो, और यहाँ पर एवरेज प्राइस, और यहाँ पर यस, और I think इस पर एटीन परसेंट है टैक्सेबल, टैक्सेबल एटीन परसेंट। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, कंप्यूटर जो है एटीन परसेंट है, बिल्कुल ठीक है। कंट्रोल ए कंट्रोल ए से एक्सेप्ट। उसके बाद एक आइटम और है हमारे पास, ऑफिस टेबल, ऑफिस टेबल, ठीक है। ऑफिस टेबल अंडर किसके जाएगा, प्राइमरी के, यहाँ पर नंबर्स, कॉस्ट ज़ीरो परसेंट और सॉरी एट ज़ीरो, और यहाँ पर एवरेज प्राइस, यहाँ पर यस, और I think इस पे है हमारा बारह परसेंट, क्योंकि फर्नीचर पे बारह परसेंट है, हाँ जी बारह परसेंट है, ठीक है, बारह परसेंट। कंट्रोल ए से एक्सेप्ट, कंट्रोल ए से एक्सेप्ट। ये गुड्स रहेगा आपका, सर्विस नहीं रहेगा। लास्ट है हमारे पास ऑफिस चेयर, ठीक है, ऑफिस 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 चेयर, और तकरीबन शायद मैंने बना ली हैं जितने भी आइटम्स बननी थी हमारी। अगर रह गया होगा तो हम एल्ट प्लस सी करके बना सकते हैं। यहाँ पर at zero percent, at zero, average price, यहाँ पर यस, और यहाँ पर टैक्सेबल, सॉरी सॉरी टैक्सेबल बारह परसेंट, ठीक है। कंट्रोल ए से एक्सेप्ट, कंट्रोल ए से एक्सेप्ट, तकरीबन बन चुके हैं। अब कहाँ जाना है हमने, अब हमें जाना है वाउचर्स में। वाउचर्स में जाने के बाद अब हमारा जो ये मोड है अकाउंटिंग इनवॉइस, इसको हम चेंज करेंगे। कहाँ से होगा ये चेंज, यहाँ से चेंज मोड पे। चेंज मोड पे जाने के बाद अब देखो, आ, अगर आपको जस्ट सिर्फ फिक्स एसेट्स परचेज करना है विद जीएसटी तो आप अकाउंटिंग इनवॉइस में जाएंगे। अगर आपको एसेट्स परचेज करना है विद जीएसटी विद नंबर्स तो आप इनवॉइस आइटम्स में जाएंगे, मतलब इनवॉइस जो आइटम का इनवॉइस होता है ना उसमें जाएंगे, यानी जिसमें हम स्टॉक परचेज करते हैं, बिल्कुल। लेकिन यहाँ पर जो अब हम परचेज करेंगे ना तो ये हमारे स्टॉक में नहीं जाएगा। तो देख लेते हैं कि हमारा स्टॉक में जाएगा कि नहीं जाएगा, ये रियलिटी भी चेक हो जाएगी। यहाँ पर आ, सबसे पहले हम बारह कंप्यूटर परचेज कर रहे हैं, बिल नंबर है वन टू थ्री फोर, ठीक है, बिल नंबर है वन टू थ्री फोर, और यहाँ पर पार्टी नेम में कैश है और पंजाब से है, ये कहाँ से है, पंजाब से है। तो यहाँ पर पंजाब हम सेलेक्ट करेंगे और एंटर, यहाँ पर रेगुलर आएगा, यहाँ पर जीएसटी नंबर लगा देना। फिलहाल मैं वैसे डेमो के लिए कुछ भी लगा रहा हूँ, कंट्रोल ए। और यहाँ पर अगर अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात आपने ध्यान रख लेनी है कि यहाँ पर आपको परचेज लेजर जो है सिलेक्ट नहीं करना है। क्या नहीं सिलेक्ट करना है? परचेज लेजर। पहली बात तो हमने बनाया नहीं, हमने किसका बनाया था? हमने तो Fixed Assets का बनाया था, लेकिन आप देख पा रहे हो तो यहाँ पर Fixed Assets का आपको दिखाई नहीं दे रहा। तो इसके लिए आप क्या करोगे, यहाँ पर शो मोर पे जाओगे। जैसे आप शो मोर पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर आपका लेजर जो है वो दिखाई देने लग जाएगा। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखें, कभी आप कंफ्यूज हो जाओ और यहाँ पर आप दोबारा Fixed Assets का लेजर लग जाओ क्रिएट कर दे। शो मोर पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर दिखाई देने लग जाएगा। एंटर पे क्लिक करेंगे, अब आपसे आइटम पूछ रहा है, आइटम क्या है हमारी? कंप्यूटर टेबल है जो कि ट्वेंटी है। तो यहाँ से कंप्यूटर टेबल कितनी है? ट्वेंटी है और रेट है बारह सौ। कितना है? बारह सौ। ठीक है, और उसके बाद एंटर करेंगे और यहाँ पर जीएसटी आईजीएसटी लगेगा क्योंकि आउट ऑफ स्टेट है, हमारा स्टेट हरियाणा है, पंजाब से हम खरीद रहे हैं, तो कौन सा जीएसटी लगेगा? आईजीएसटी। तो यहाँ पर आईजीएसटी ये डिस्क्रिप्शन मैंने ऑन कर रखा है। ठीक है, और यहाँ पर ये आप देख पा रहे हो कि आइटम भी आ गई, आपका रेट भी आ गया, सब कुछ आ गया और जीएसटी भी आ चुका है। लेकिन ध्यान रहे ये आपका स्टॉक नहीं है, अभी मैं आपको प्रूव भी करा दूंगा। तो यहाँ पर आप इसको एंटर करेंगे और एंटर करने के बाद नरेशन देना चाहते हैं दे सकते हैं और यहाँ पर एक्सेप्ट। पहली ट्रांजैक्शन हो चुकी है हमारी। दूसरी ट्रांजैक्शन लिखा हुआ परचेज ट्वेंटी स्टूडेंट चेयर आठ सौ रुपये के हिसाब से, और ये हरियाणा से है कैश में। ठीक है, तो यहाँ पर bill number, sorry sorry bill number है one two double four, one two double four. यहाँ पर पार्टी नेम में कैश और ये कंट्रोल ए, और यहाँ पर हरियाणा आएगा। हरियाणा में यहाँ पर रेगुलर और यहाँ पर जीएसटी नंबर लगा देंगे। फिलहाल डेमो के लिए कुछ भी मान रहा हूँ मैं। अब यहाँ पर देखो अगेन, अगेन देखो आपके सामने यहाँ पर परचेज लेजर नहीं शो हो रहा, ना तो यहाँ पर है और ना ही यहाँ पर है। तो बताओ क्या करेंगे? अब हम शो मोर पे जाएंगे और यहाँ पर हमारा लेजर जो है दिखने लग जाएगा। ठीक है, ठीक है, आ, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, बस आपने शो मोर पे क्लिक करना, आपका एसेट्स जो है वो शो होने लग जाएगा। ठीक है, उसके बाद हमारे पास क्या था, सॉरी सॉरी मैं भूल गया, स्टूडेंट चेयर। स्टूडेंट चेयर हमने परचेज किया, स्टूडेंट चेयर पे आएंगे और यहाँ पर Quantity ट्वेंटी और एट हंड्रेड का हिसाब है और यहाँ पर हो चुका है। अब यहाँ पर कौन सा जीएसटी लगेगा? सीजीएसटी, क्योंकि हमारा लोकल है ये सीजीएसटी, और यहाँ पर सी जी, सी जी एस टी भी आ चुका है और एस जी एस टी, यहाँ पर हमारा एस जी एस टी भी आ चुका है। ठीक है, दोनों हमारे जीएसटी आ चुके हैं। बहुत ही आसान है एंट्री करना। ठीक है, और एंटर करेंगे, नरेशन देना चाहते हैं दे सकते हैं और यहाँ से एक्सेप्ट हो चुकी है। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट हमारे पास परचेज ट्वेंटी कंप्यूटर्स। ठीक है, ये भी एसेट्स है हमारी और बाईस हज़ार के हिसाब से, और ये ओ सॉरी सॉरी ये पंजाब से खरीद रहे हो, वो, वो भी उधार में। ठीक है, ऑन क्रेडिट। तो यहाँ पर आपका रवि इन्फोटेक का लेजर्स बनेगा। ठीक है, कोई बात नहीं। बिल नंबर देख लेते हैं। बिल नंबर है यहाँ पर one two five four, one two five four. ठीक है, पार्टी नेम में एल्ट प्लस सी करेंगे, यहाँ पर क्या करेंगे, एल्ट प्लस सी, और यहाँ पर रवि इन्फोटेक, रवि इन्फोटेक के नाम से हमने एक लेजर बनाया।
यहाँ पर किसके अंडर जाएगा ये? हम सामान खरीद रहे हैं तो सन्ड्री क्रेडिटर के नाम से, किसके? सन्ड्री क्रेडिटर के नाम से, ठीक है। सन्ड्री क्रेडिटर में जाएगा और यहाँ पर इसकी डिटेल आप यहाँ पर फिलहाल नो रखेंगे। और यहाँ पर पंजाब से है ये, पंजाब यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। पंजाब, इसका पिन कोड आप समथिंग डालना चाहते हो डाल सकते हो। यहाँ पर रेगुलर और इसका जीएसटी नंबर जरूर लगाएंगे यहाँ पर, ठीक है, और एंटर, ठीक है, और एंटर, ठीक है। यहाँ पर ये डिटेल आ जाएगी इसकी अपने आप। कंट्रोल ए से एक्सेप्ट करेंगे। यहाँ पर लेजर में देखो फिर वापस से सो मोर पे क्लिक करेंगे, फिक्स एसेट आ जाएगा। अब आपने क्या खरीदा था, ट्वेंटी कंप्यूटर खरीदे हैं, एचपी के कंप्यूटर, एचपी के कंप्यूटर ट्वेंटी, ठीक है। और यहाँ पर बाईस हज़ार एक कंप्यूटर का रेट है और इन पे जीएसटी कौन सा लगेगा, आईजीएसटी, आउट ऑफ स्टेट है आईजीएसटी, ठीक है। यहाँ पर आपका आईजीएसटी भी आ चुका है, ठीक है। बिल्कुल आसान एंट्री, कंट्रोल ए से यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेंगे। और यहाँ पर हाँ सॉरी, जब भी हम कोई उधार में एंट्री खरीदते हैं तो यहाँ पर मैं लास्ट वाली वीडियो में भी काफ़ी बार बता चुका हूँ आपको, तो यहाँ पर न्यू रेफरेंस आएगा। क्या आएगा? न्यू रेफरेंस। उसके बाद यहाँ पर बिल नंबर आ गया। बिल नंबर के बाद यहाँ पर लिखा हुआ है ड्यू डेट, भाई आप कितनी दिन की उधारी पे आप ले रहे हो, दिखाना चाहते हो आप दिखा सकते हो, जैसे थर्टी डेज, सिक्सटी डेज, जितने भी दिन के आप ले रहे हो आप यहाँ पर उसको एंटर कर दोगे। अदरवाइज नहीं आपने दिखाना तो आप इसको कंटिन्यू भी कर सकते हो। हम थर्टी डेज डाल रहे हैं, ठीक है। नरेशन देना चाहते हैं दे सकते हैं। उसके बाद एक्सेप्ट हो चुकी है हमारी एंट्री। ऑफिस टेबल खरीद रहे हैं कैश में हरियाणा से आठ आठ हज़ार रुपये की दो खरीद रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बिल नंबर है one two six four, one two six four, six four bill number है। यहाँ पर पार्टी नेम में कैश आएगा और यहाँ पर कंट्रोल ए, और ये हरियाणा ही आएगा, यहाँ पर रेगुलर आएगा, यहाँ पर जीएसटी नंबर आएगा, ठीक है। और यहाँ पर show more again, fix assets again, और यहाँ पर क्या आएगा आपकी बार, ऑफिस टेबल है, सॉरी क्या है, ऑफिस टेबल, हाँ जी office table, office table quantity है टू और रेट है एट थाउजेंड, ठीक है। और यहाँ पर जीएसटी लगेगा सीजीएसटी और एसजीएसटी, सीजीएसटी और एसजीएसटी, वाई क्योंकि सेम स्टेट है, ठीक है। यहाँ पर सीजीएसटी और एसजीएसटी, यहाँ पर एसजीएसटी, ठीक है। यहाँ पर ये दोनों आ चुके हैं हमारे, ठीक है। यहाँ पर हमारा सेम जो है देखने के लिए मिल रहा है हमें। नेक्स्ट कंट्रोल ए से यहाँ पर एक्सेप्ट करेंगे क्योंकि यहाँ पर बैटरी का लो का भी सिंबल आ चुका है मेरे पास। कंट्रोल ए एक्सेप्ट, ठीक है। अब नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट हमारे पास लास्ट टू ऑफिस चेयर, ठीक है। यहाँ पर सॉरी कहाँ से है ये, हरियाणा से है। और यहाँ पर पार्टी सॉरी बिल नंबर है one two seven four, one two seven four, ठीक है। पार्टी नेम में कैश, यहाँ पर कंट्रोल ए, और यहाँ पर क्या करेंगे, sorry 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 यहाँ पर बिल नंबर और सॉरी रेगुलर करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। रेगुलर और जीएसटी नंबर और यहाँ पर show more again again fix assets, और यहाँ पर क्या आएगा, स्टूडेंट सॉरी ऑफिस चेयर है, ऑफिस चेयर है ना, ऑफिस चेयर है सात हज़ार, टू सात हज़ार, ठीक है, एंटर, ठीक है। यहाँ पर C G S T, S G S T, C G S T और S G S T, S G S T, यहाँ पर C G S T, S G S T, देखो सब कुछ हो चुका है, ठीक है। यहाँ पर और यहाँ पर नरेशन देना चाहते हैं दे सकते हैं, उसके बाद इसको एक्सेप्ट कर लेंगे। अब जितनी भी ट्रांजैक्शन थी वो हमारी हो चुकी हैं, आप देख पा रहे हो, लेकिन हमने ट्रांजैक्शन तो कर ली है, लेकिन अब आपको ऐसा लग रहा होगा कि शायद ये हमारे स्टॉक में चली गई होंगी। अब इसको वेरिफिकेशन करने के लिए हम इसको एक्सकेप करते हैं। पहले तो मैं डे बुक में दिखा देता हूँ कि सबसे पहले तो हमने एक रिसिप्ट में एंट्री की थी जिसमें अपने हमने जो है कैपिटल की एंट्री करी है। उसके बाद यहाँ पर देखो सारी ये परचेज में आ रही है, लेकिन आ, अगर मैं आपको यहाँ पर बैलेंस शीट में दिखाऊं, बैलेंस शीट देखते हैं तो बैलेंस शीट में यहाँ पर करंट एसेट्स और Fixed Assets दोनों आ रहा है यहाँ पर। और ये अगर हम Fixed Assets में यहाँ पर आके चेक करते हैं तो हमारे पास यहाँ पर देखो अप्रैल में इतने की Fixed Assets है, और थोड़ा एंटर करके मैं चेक करता हूँ तो मुझे यहाँ पर उनकी डिटेल भी नज़र आ जाएगी कि यहाँ पर जो हमने कैश में ख़रीदा क्या है, यहाँ पर कंप्यूटर टेबल, ठीक है, कितनी क्वांटिटी ट्वेंटी, यहाँ पर साफ साफ दिखाई दे रहा है। थोड़ा और डिटेल चेक करते हैं स्टॉक में आके, यहाँ पर स्टॉक में, अब स्टॉक समरी में यहाँ पर मुझे डिटेल नज़र आ रही है, लेकिन ये हमारा यहाँ पर देखो कुछ भी वैल्यू नहीं नज़र आ रही है। वैल्यू का मतलब यहाँ पर उसका रेट क्या था, उसकी अमाउंट क्या थी, वो नज़र नहीं आएगी, ठीक है। यहाँ पर जस्ट आपको बताएगा कि कितनी कंप्यूटर टेबल आपने खरीदी है। हाँ, उसके पास आप एंटर करके देखोगे तो आपको ज़्यादा नज़र आ, आ जाएगी उसकी डिटेल कि कितने की हमने खरीदी थी, ठीक है, वो आपको नज़र आ जाएगी। और जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि अब हम आते हैं अपने प्रॉफिट एंड लॉस में। कहाँ पर? प्रॉफिट एंड लॉस में, यहाँ पर। तो यहाँ पर हमें कुछ भी नज़र नहीं आएगा क्योंकि ना तो हमने कुछ परचेज किया और ना ही कुछ सेल किया है। मतलब जो अभी हमने एसेट्स परचेज किए वो एज एसेट्स परचेज की है, हमारा ओपनिंग स्टॉक क्लोजिंग स्टॉक कुछ नज़र नहीं आएगा। यही मेन मोटिव था जहाँ पर मैंने एट ज़ीरो परसेंट किया था, याद करो एट ज़ीरो परसेंट किया था। अगर हम एट ज़ीरो परसेंट नहीं करते तो यहाँ पर वो बैलेंस हमें दिखाता। तो अगर आपको अपनी कंपनी के अंदर, चाहे आपकी ट्रेडिंग Accounting हो, चाहे आपकी सर्विस Accounting हो, कोई भी Accounting हो, अगर आपको assets as voucher sorry as item purchase करके दिखानी हो तो आप इस प्रकार दिखा सकते हो जिस प्रकार आज मैंने आपको दिखाया है। तो आज मैंने आपको सिखाया समझाया कि आप किस प्रकार एसेट्स को एज आइटम परचेज कर सकते हो या किसी सर्विस ऑर्गेनाइजेशन के तौर पे आप उसको परचेज कर सकते हो। तो आशा करता हूं कि आज की वीडियो से आपको कुछ अच्छी नॉलेज मिली होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, हो सके तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thank you, धन्यवाद।